दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको माँ सिमसा जी की अद्भुत शक्तियों के बारे में बताऊंगा। माँ सिमसा जी निसंतान औरतों को संतान प्राप्ति का वरदान देती है। यहाँ पे हर साल लाखों औरतें आती हैं जिनकी संतान नहीं होती है और माँ सिमसा जी उन्हें संतान प्राप्ति का वरदान देती है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ तक कैसे पहुँचा जाए। अगर आप हिमाचल से बाहर रहते हो तो आपको वहाँ से या फिर आप बाई ट्रेन वहाँ से आओगे, या फिर आप बाई जहाज़ वहाँ से आओगे, या फिर आप बाई बस वहाँ से आओगे। तो यही आपके पास आने के साधन रहते हैं यहाँ मंदिर तक। तो अगर आप बाहर की स्टेट में रहते हो तो आप ज़्यादातर ट्रेन के थ्रू ही हिमाचल में आते हो। तो यहाँ से सबसे नज़दीकी रेलवे स्टेशन जो है वो पठानकोट में है। तो आप पठानकोट से बैजनाथ के लिए बस लीजिए और बैजनाथ से ये मंदिर लगभग बत्तीस किलोमीटर की दूरी पे स्थित है। अगर आप बाई एयर भारत के या फिर दुनिया के किसी दूसरे हिस्से से यहाँ पे आना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ये एक एयरपोर्ट है गग्गल में, वहाँ आ सकते हो और वहाँ से बाई बस आप बैजनाथ के लिए आइए और बैजनाथ से ये मंदिर बत्तीस किलोमीटर की दूरी पे स्थित है। अगर आप बाई बस यहाँ पे आना चाहते हो तो आप बैजनाथ जाइए, बैजनाथ से यहाँ तक के लिए बसेस आती है, आप यहाँ मंदिर तक बस के थ्रू आ सकते हो। या फिर अगर आप जैसे चंडीगढ़ से आना चाहते हो तो आप बैजनाथ भी जा सकते हो। और आप दूसरा तरीका, आप घुमारवीं जाइए, घुमारवीं से जाहो जाइए, जाहो से सरका घाट और सरका घाट से ये आप यहाँ पे आ सकते हो। सरका घाट से लगभग पचास किलोमीटर की दूरी पे ये मंदिर स्थित है। तो आप इस तरह से यहाँ पे आ सकते हो। अभी हम शाम के वक्त यहाँ मंदिर में पहुँचे थे तो मंदिर से बाहर मंदिर की दुकानें हैं जहाँ पे आप धार्मिक सामग्री ले सकते हैं। तो ये मंदिर संतान वरदान देने के लिए काफ़ी फेमस है। यहाँ पे माता सिमसा जी निसंतान औरतों को वरदान देती है, जिससे कि उनको संतान की प्राप्ति होती है। यहाँ पे बहुत से ऐसे केसेस देखे गए हैं जिनमें औरतों को डॉक्टरों द्वारा कह दिया गया था कि आपकी संतान नहीं होगी, पर जब वो औरतें संतान प्राप्ति के लिए माता जी से वरदान मांगती हैं, माता जी से भेंट मांगती हैं, तो उन्हें माता संतान प्राप्ति का वरदान देती है। तो वैसे तो यहाँ पे ज़्यादातर श्रद्धालु जो है नवरात्रों में आते हैं। यहाँ पे औरतें मंदिर के प्रांगण में आके सोती हैं। तो जो माता है, माता उन्हें फल के रूप में बच्चे का वरदान देती है। माता जो है, जो औरतें होती हैं, उनके सपने में आती हैं और या फिर कई बार माता सपने में नहीं भी आई, पर वो माता उन्हें फल की फल जो है भेंट देती हैं। जैसे जो मुख्य फल ज़्यादातर औरतों को दिए जाते हैं, वो है मेवा, आम, बादाम, सेब, अखरोट, अमरूद, ककड़ी, वो मिर्ची इत्यादि फल दिए जाते हैं। तो जब माता जो है औरतों को इन फलों को सपने में देती है तो इससे समझा जाता है कि औरत के जो है संतान प्राप्ति होने वाली है। तो इससे आप लिंग का भी पता लगा सकते हैं कि माता उन्हें जो है संतान में लड़का देगी या लड़की। यदि सपने में माता उन्हें मेवा या आम आदि फल देती हैं तो इसका मतलब होता है कि लड़का होगा। और अगर माता सपने में मिर्ची, ककड़ी आदि देती हैं तो इसका मतलब होता है कि लड़की होगी। पर अगर माता सपने में जो है दिखाती हैं कि जो घास काटने वाली दराटी होती है, वो देखें अगर कोई स्त्री या फिर रस्सी देखें तो इसका मतलब होता है कि अभी संतान की प्राप्ति नहीं होगी। ज़रूरी नहीं है कि सपना सिर्फ़ स्त्री ही देखे, ये भी हो सकता है कि सपना पुरुषों को भी आ जाए तो उन्हें भी सेम ही फल दिए जाते हैं माता के द्वारा। तो इन्हीं फलों के आधार पर समझा जाता है कि माँ उन्हें बच्चे का वरदान दे रही है। तो ज़्यादातर औरतें जो ये मंदिर है, मंदिर के प्रांगण में आके सोती हैं। तो ज़्यादातर जो है नवरात्रि के टाइम पे श्रद्धालु यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे मंदिर के प्रांगण में सिर्फ़ औरतों को ही सोने की परमिशन होती है, क्योंकि ये कमेटी का निर्णय है। तो यहाँ पे मंदिर के प्रांगण में औरतें सोती हैं। तो औरतों के लिए जो है बिस्तर का प्रबंध भी कमेटी के द्वारा किया जाता है और जो है पुरुष, पुरुषों के ठहरने के लिए आसपास जो है काफ़ी अच्छी सुविधा है। तो आप आसपास भी पुरुष जो है यहाँ पे आसपास के घरों में आके सो सकते हैं। और अगर आप सोचें कि आपको किस तरह से कौन-कौन सी जो है नियमों का पालन करना है, किस किस तरह से आपने माता की पूजा करनी है, तो यहाँ पे जो पुजारी जी हैं, पुजारी आपको पूरी बातें समझाते हैं। और यहाँ पे जो पास में धार्मिक सामग्री की दुकानें हैं, वहाँ पे भी काफ़ी पंडित जी होते हैं, वो भी आपको पूरा पूरा गाइड करते हैं। आप उनसे भी पूरी गाइडेंस ले सकते हो। और ज़रूरी नहीं है कि आप नवरात्रों में यहाँ पे आए, आप बाकी दिनों में भी यहाँ पे आ सकते हैं।
और अगर आप अपने व्हीकल में यहाँ पे आते हैं तो भी आपके व्हीकल की पार्किंग के लिए बहुत ही अच्छी व्यवस्था का यहाँ पे प्रबंध किया गया है। तो आप जो सा, ये साथ में जो स्थानीय दुकानें हैं, ये ही आपको बता देंगे कि आपने व्हीकल को कहाँ पार्क करना है। और मंदिर के सामने जो दुकानें हैं वहाँ पे माता के जो भी जैसे किस तरह के फल से क्या अर्थ मिलता है और किस तरह से माता की पूजा करनी है, क्या-क्या नियमों का पालन करना है, इसको पूरी डिटेल में यहाँ पे किताबें मिल जाती हैं। आप उन किताबों को पढ़ के भी पूरी जानकारी ले सकते हो।